Modi ji ने बोल दिया मैं सीधी के चक्कर में पड़ता नहीं, मैं काट देता हूँ। तो आज इसीलिए तेजस चढ़े हैं वो।
लेकिन india ने वक्ती तौर पे ना अपने लोगों को जदीद टेक्नोलॉजी नहीं दी कि वो अपने made in india को प्रमोट कर रहे थे।
fighter jets के लिए उनका रुझान india की तरफ बढ़ेगा।
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज pak media बात करें कैसे modi जी ने tejas को फ्लाई किया था और modi जी को tejas में देख के पाकिस्तानी मीडिया को surgical strike की याद आ गई। और पाकिस्तानी मीडिया कह रहा है कि 2024 में इलेक्शन आने वाला है, तो उससे पहले हो सकता है कि modi जी फिर से pakistan में surgical strike करें। तो modi जी को tejas में देख के पाकिस्तानी मीडिया को ये डर लग गया है। और पाकिस्तानी मीडिया ये भी कह रहा है कि tejas में फ्लाई करके modi जी ने जो made in India fighter jets है वो भी प्रमोट किया है, जिसकी वजह से भारत की जो defence export है fighter jets की उसमें भी बढ़ोतरी होगी। तो pak media इस पे बातचीत कर रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मजेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं।
के बेटर रिलेशंस के लिए तो modi जी ने जॉब दे दी है tejas पे चढ़ के।
<laughs> बिल्कुल सही काम किया, right. So you don't think के बेटर रिलेशंस आने वाले, वैसे भी इलेक्शंस चल रहे हैं तो इलेक्शन टाइम पे तो बेटर रिलेशंस होने के चांसेस कम।
कभी भी रोहित भाई, कई पूंछे हैं जो हमने सोच देख ली है कि सीधी नहीं हो सकती, ये टेढ़ी ही रहेंगी। modi जी ने बोल दिया मैं सीधी के चक्कर में पड़ता नहीं, मैं काट देता हूँ। तो आज इसीलिए tejas चढ़े हैं वो, काम खत्म। वो तो ऐसे लगा जैसे घोड़ी पे चढ़े हों।
बारात लेके जा रही क्या?
राइट, tejas पे चढ़ के बहुत अच्छा काम किया।
modi जी की बारात निकल रही है क्या?
बिल्कुल।
tejas पे आप कह रहे घोड़े पे चढ़े।
बहुत बहुत जल्दी पता लग जाएगा आरजू जी, वेट तो कीजिए।
130 करोड़ इंडियन होते हैं।
सर शुभ-शुभ बोले, अच्छा बोलना चाहिए, पॉज़िटिव पॉज़िटिव सोचना चाहिए, पॉज़िटिव होना
मैं पॉजिटिव ही बताई है मैंने, मैं, मैं घोड़ी पे चढ़ा रहा हूँ उनको, अच्छी न्यूज है यार, क्या बात कर रही है आप?
नहीं, नहीं।
नहीं, नहीं, सही बात है।
हर 5 साल में, 5 साल में मतलब 2014 में वो भी एक बारात ही होगी।
और डिफेंस के जो दूसरे इक्विपमेंट्स हैं वो कोई चाइना और या दूसरा यूएस की मदद से हम ले रहे हैं, जबकि वो अपनी फैक्ट्रीज लगा चुके हैं।
20 से 25 साल पहले या 30 साल पीछे चले जाइए, india ने एक ऐलान किया था पूरे india में made in india, यानी कि हम जो भी प्रोडक्ट बनाएंगे वो इंडियन प्रोडक्ट होगी, हमें बाहर से लेने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
वक्ती तौर पे india ये लगता था कि यार इनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, इनके पास नई चीज़ें नहीं हैं, इनके पास जो है जदीद चीज़ें नहीं हैं।
ठीक है, हम्म,
pakistan में थी क्योंकि चाइना की मदद से हमारे पास आती थी।
यूएस बड़ी सपोर्ट कर रहा था हमारी।
जी हाँ, हमारी बड़ी सपोर्ट करता था। लेकिन india ने वक्ती तौर पे ना अपने लोगों को जदीद टेक्नोलॉजी नहीं दी। क्यों नहीं दी? कि वो अपने made in india को प्रमोट कर रहे थे, वो made in india को लेके चलना चाह रहे थे।
ठीक है, ठीक हो गया।
देखिए india की एक नई जो है वो उन्होंने एक रस्म निकाल दी है, नई एक रीत निकाल दी है कि
वो डील तो करते हैं लेकिन इंपोर्ट की जगह एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
ऐसे मुल्क तरक्की करते हैं, ऐसे मुल्क ऊपर जाते हैं। देखिए पॉलिसीज होती हैं, दिमाग होता है। हम दूसरी दुनिया से चीज़ें मंगवा रहे हैं, हर प्रोडक्ट हमारी दूसरी दुनिया से आ रही हैं। उसका नुकसान क्या हो रहा है कि पहले हम लोग फ़कीर हुए हुए हैं, फिर डॉलर फिर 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 डॉलर जो है निकाल के हम उधर भेज देते हैं।
और हमारी प्रोडक्ट की वैल्यू नहीं ठीक है।
फिर हम कहते हैं pakistan में डॉलर नहीं है, हम तो बैंक करप्ट होने वाले हैं, हमारा मुल्क, हमारे प्रोडक्ट की वैल्यू कैसे होगी।
और हमारी प्रोडक्ट की वैल्यू नहीं है।
अभी एक इंडियन भाई आए हुए थे, तो उन्होंने जब गाड़ियों के प्राइस देखे, उन्होंने कहा भाई तुम्हारे यहाँ आल्टो बत्तीस लाख रुपए की है, हमारे यहाँ आल्टो तो जो है तीन लाख साठ हजार रुपये में जीरो मीटर मिलती है। मेरे पास एक आल्टो है, मेरी गाड़ी देख के कहते भाई हमारे हमारे यहाँ ये मजदूर मिस्त्री ऐसी गाड़ियाँ यूज़ करते हैं।
ठीक ठीक है।
देखिए मैं गारमेंट्स का काम कर रहा हूँ, मैंने भी अपनी प्रोडक्ट बताई ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में बेच रहा हूँ।
हाँ।
यकीन कीजिए यही प्रोडक्ट मैं india में होता, india में बनाता, मैं पाँच सौ रुपये की बेचता। वो लोग अपने लोगों को सहूलतें देते हैं, जैसे बिजली की शक्ल में हो गया।
ठीक हो गया।
आज फिर कहता हूँ, जो लोग चाइना में अपना इन्वेस्ट कर रहे थे वो अब इन्वेस्ट करना शुरू हो गए हैं भारत में, india में।
ठीक है।
तो ये india और भारत आज से दस पंद्रह बीस साल बाद आपसे पकड़ा नहीं जाना।
अभी।
अच्छा, आपने वीडियो देखी होगी india के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi का एक क्लिप सोशल मीडिया पे बहुत वायरल हो रहा है, जिसमें वो made in India fighter jet उड़ा रहे हैं एक कैप्टन के साथ पिछली सीट पर बैठकर। क्या कहेंगे इस पर, आपकी क्या राय है? आज टेक्नोलॉजी के हवाले से india कहाँ पे कहाँ पहुँच गया, और अगर हम बात करें india के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi की, तो बड़ा उनका हौसले का काम है, बड़ा जिगरे का काम है कि वो अपनी टेक्नोलॉजी में खुद सफ़र करके ये साबित कर रहे हैं पूरी दुनिया को कि हमारी टेक्नोलॉजी कितनी सेफ एंड साउंड है।
उसने अपने हाथों से टेक्नोलॉजी को प्रमोट किया है और उसके ऊपर पैसा लगाया है।
अब आप देखें कि india अपने मुल्क में हर चीज़ बनाकर एक्सपोर्ट कर रहा है, हर बड़े से बड़ा इन्वेस्टर india में जाकर इन्वेस्ट कर रहा है। क्यों? क्योंकि india के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi उन्हें फेवरेबल पॉलिसीज़ दे रहे हैं। जो ममालिक पहले fighter jets के लिए चाइना को देखते थे, अमेरिका को देखते थे, अब उनका रुझान india की तरफ बढ़ेगा।
अगर pakistan के जो हमारे हुक्मरान बैठे हैं वो हम इस अवाम पे या इस नौजवान पे ट्रस्ट कर लें, इंशाल्लाह हम उनको ये india से आगे बना के दिखा सकते हैं। क्योंकि अगर हमने फाइटर जेट से आगे कि अगर हमने एटम बम को एक पूरी दुनिया में लेके उनसे आगे गए हैं या टेक्नोलॉजी में हम पहले उनसे आगे थे, तो अभी हम इस रेस को जीत सकते हैं।
अभी रिसेंटली india के जो उनके पीएम है नरेंद्र modi, उन्होंने एक फाइटर जेट को उड़ाया, उनके अपना जो made in India है, tejas फाइटर जेट का नाम है, उन्होंने कुछ टाइम पहले वो बनाया था इस पर्पज से कि वो एक्सपोर्ट भी करेंगे, अपने मुल्क के डिफेंस भी करेंगे उससे। तो आ, कुछ ट्रस्ट इश्यूज की वजह से कि नई नई चीज़ें पता नहीं कैसी होगी, दुनिया ट्रस्ट नहीं कर रही थी। अभी नरेंद्र modi ने खुद उसको फ्लाई किया, उड़ाया।
तो वेल india का कंपैरिजन नहीं है pakistan के साथ।
क्या खुद एक पीएम, ये दुनिया india की हिस्ट्री की फर्स्ट टाइम है कि किसी पीएम ने फाइटर जेट उड़ाया हो अपना, फर्स्ट इन्होंने तारीख रकम कर दिया। दूसरे नंबर पर क्या ये जो खुद अपनी जेट के ऊपर बैठकर दुनिया को बता रहे हैं कि भाई हमारा जेट सेफ है, इससे उनके मार्केट पे कितना असर पड़ेगा, उनकी इकोनॉमी पे कितना फ़र्क पड़ेगा कि अगर दुनिया ट्रस्ट करके उनके जेट्स खरीदती है, क्या खरीदेगी इसके बाद?
बेशक उनका इकोनॉमी ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा, उनको फ़ायदा है ज़्यादा। वैसे इकोनॉमिकली india एक जो है ना अभी मेरे ख्याल से सेकंड नंबर है उनका इकोनॉमी।
फोर ट्रिलियन डॉलर्स की उनकी जीडीपी पहुंच गई है भाई,
हमारे इकोनॉमी से तो बांग्लादेश की इकोनॉमी ज़्यादा है,
उनकी फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है दुनिया की।
फिफ्थ है अभी तो सेकंड पे आ जाएगी, आप देखना।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pak media ने जो कहा कि tejas में फ्लाई करके modi जी ने pakistan को मैसेज दिया है और 2024 से पहले pakistan में फिर से surgical strike हो सकता है, तो ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। और pakistan ने अपनी हरकत अगर सीधी रखी तो pakistan में कोई surgical strike नहीं होगा, पर pakistan ने अगर फिर से अपने आतंकवादियों को भेजा तो pakistan में surgical strike होगा। modi जी को कोई मैसेज भेजने की ज़रूरत नहीं है। जो पहला surgical strike भारत ने किया था वही मैसेज काफ़ी था, जिसका डर pakistan को 2023 में भी लग रहा है। और pak media से ही कहा कि भारतीय pm modi जी ने tejas में फ्लाई करके दुनिया को मैसेज दिया है कि भारत ने अपना made in India fighter jets बनाए हैं और ये इतना सेफ है कि भारत के पीएम भी इसमें बिना किसी परेशानी के फ्लाई कर सकते हैं। तो पाकिस्तानी मीडिया ने सही कहा और इससे भारत के defence export जो है, जो पहले ही रिकॉर्ड नंबर पे है, उसमें भी बढ़ोतरी होगी और दूसरे देश भी भारत के tejas को इंपोर्ट करना चाहेंगे क्योंकि ये इकोनॉमिकली भी बहुत ही कम कीमत पे है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि tejas सिर्फ fighter jets बनाने में भारत की शुरुआत है। फ्यूचर में भारत फिफ्थ और सिक्स्थ जनरेशन fighter jets भी बनाएगा। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.